फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ बहुत ही हेल्दी स्नैक्स की रेसिपी। आप इसको कभी भी खा सकते हैं, चाय के साथ तो बहुत टेस्टी लगता है और बहुत इजी से आप बना सकते हैं इसको। और आप इसको बना के रख सकते हैं डिब्बे में पंद्रह से बीस दिन महीने तक आप इसको खा सकते हैं। कोई एयर टाइट बॉक्स में आप रख दीजिए इसको तो, तो कभी भी आपका मन हो तो आप स्नैक्स के रूप में खा सकते हैं और हेल्दी भी होता है, साथ में वेट लॉस करना चाहते हैं तो भी आप इसको खा सकते हैं। जब भी आपको भूख लगे तो आप इसको खाएं तो वेट भी नहीं बढ़ता।
Hi friends, welcome back to my channel Pushpalata kitchen. Pushpalata kitchen को सब्सक्राइब कीजिए, बेल बटन को ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले जब भी मैं कोई न्यू रेसिपी डालूं। और जो वीडियो के नीचे लाइक का बटन होता है उसको ज़रूर क्लिक किया करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो चलिए आज की रेसिपी मैं स्टार्ट करती हूँ।
फ्रेंड्स, चटाखेदार मुरमुरा बनाने के लिए आपको चाहिए मुरमुरा। मुरमुरा आप अपने हिसाब से जितना आपको बनाना उतना ले सकते हैं। मैंने वन बड़ा बाउल लिया है, वन बाउल मैंने वहाँ पीनट लिया है। यहाँ पे मैंने लिया है राई लिया है, चिली और मैंने लिया है करी लीव्स, और यहाँ पे मैंने ग्रीन और रेड दोनों चिली का यूज़ किया है। अब हम लेंगे कढ़ाई, कढ़ाई में डाल देंगे हम रिफाइंड ऑयल और उसके बाद इसके अंदर हम पीनट्स को भून लेंगे और इसको हमें एकदम लो फ्लेम पे भूनना है। अगर आप हाई फ्लेम पे भूनेंगे तो ऊपर से मूंगफली जल जाएगी और नीचे से कच्ची रह जाएगी, तो एकदम लो फ्लेम पे भूनना है। और अभी हमने इसमें चॉप किए हुए आलमंड डाले हैं, ये आप ऑप्शनल है, आपको पसंद है तो डाल सकते हैं, नहीं तो नहीं भी डाल सकते हैं, पर डालने से टेस्ट, अगर आपके पास काजू है तो काजू भी आप डाल दीजिए तो भी और भी अच्छा टेस्ट आता है। मेरे पास अभी अवेलेबल नहीं था, लॉकडाउन चल रहा है तो। तो यहाँ पे मैं इसको एकदम लो फ्लेम पे हम इसे भून रहे हैं। तो फोर टू फाइव मिनट में हो गया है। तो मैं इसे एक प्लेट में निकाल लेती हूँ और सेम कढ़ाई में ही हम तड़का लगाएंगे। तो यहाँ पे मैंने लिया है एक किशमिश, और ये किशमिश भी बहुत अच्छी लगती है इसके साथ। तो आप इसको एकदम लो फ्लेम पे ही हल्का सा भून के निकाल लेंगे। बहुत हल्का सा भूनना है, आप देख सकते हैं, नहीं तो फिर ये जल।
अगर आप वेट लॉस के लिए बना रहे हैं तो इसमें आप ड्राई फ्रूट्स नहीं ऐड करें, वहाँ पे आप भुने हुए चने ऐड कर सकते हैं। अभी ऑयल गर्म हो गया है। अब यहाँ पे मैंने चिली, करी लीव्स और मस्टर्ड सीड्स को ऐड कर दिया है और इसको इसको हम अच्छे से चटका लेंगे। जब तक चटक नहीं जाता है हमें नहीं इसके डालना है।
उसके बाद यहाँ पे हमने वन फोर्थ लिया है टर्मरिक और यहाँ पे मैं उसको भून लूँगी। तो बहुत लो फ्लेम ही हमें अभी रखना है, हाई फ्लेम नहीं करना है, लो मीडियम पे ही करना है। अब हमने यहाँ पे मुरमुरे को डाल दिया है और इसको कहीं पे लैया भी बोलते हैं, कहीं मुरमुरा भी बोलते हैं, कहीं लाई बोलते हैं, बहुत अधिक कई नामों से जाना जाता है। तो और आ, साल्ट यहाँ पे आप अपने टेस्ट के अनुसार, और जो ये मुरमुरे हैं इसके अंदर भी साल्ट होता है, तो आप इस बात का ध्यान रख के ही बहुत आ, कम ही साल्ट इसके अंदर पड़ता है। तो अब इसको हम अच्छे से मिला, मिक्स कर लेंगे और लो फ्लेम पे ही हमें इसको पूरा प्रोसेस करना है और एकदम धीरे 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 ये जो लाई है अच्छे से भुन जाएगी और क्रिस्पी हो जाएगी, तभी हमें इसको बंद करना है। तो अभी मैं एक बार आपको चेक करके दिखाऊंगी। तो यहाँ पे देख सकते हैं नहीं ज़्यादा अच्छे से हुआ है अभी। तो यहाँ पे अभी थोड़ी देर और हमें भुनना है। यहाँ पे मैंने लिया है चटकारी चाट मसाला और ये ऑप्शनल है, अगर आप डालेंगे तो बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा इसका, तो आप डाल सकते हैं, नहीं है तो भी चलेगा। तो यहाँ पे मैंने थोड़ा सा लिया है हाफ के आसपास और मैंने यहाँ डाल के इसको मैं मिक्स कर दूँगी। बाकी और भी कुछ नहीं हमने डाला है यहाँ पे और इससे ही बहुत अच्छा टेस्ट आ जाता है। और बाकी आप अब टेस्ट फिर से चेक करके मैं आपको दिखाती हूँ। तो आप देख सकते हैं एकदम से क्रिस्पी हो गया है, एकदम देखिए मैश हो गया है ना। तो इस तरह के स्टेज पे हमें अपनी गैस को बंद कर देना है। उसके बाद हमने जो पीनट्स और ये भून के रखा है और किशमिश और आलमंड, तो उसको भी हमें यहाँ पे ऐड कर देना है। इसलिए यहाँ पे ऐड करना है क्योंकि हमने इसके अंदर जो साल्ट है, चाट मसाला है, वो सब इसके अंदर मिक्स हो जाएगा। यहाँ पे रेडी हो गया है तो मैं एक दूसरे बाउल में निकाल लिया है। तो यहाँ पे मैंने बाउल में निकाल लिया है और हमने यहाँ पे सर्व कर दिया है। तो देख सकते हैं आप कितना टेस्टी बना है, बहुत ही टेस्टी और एकदम क्रिस्पी। आप इसको कभी भी खा सकते हैं। तो आपको कैसा लगा मेरा ये चटपटा मुरमुरा, तो आप भी बनाइए, खाइए लॉकडाउन में। और आपको पसंद आए तो शेयर ज़रूर कर दीजिएगा फ्रेंड्स फैमिली में, ताकि वो भी बना के और इसको एंजॉय करें। तो अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि मेरी आगने वाली रेसिपी की नोटिफिकेशन मिले। मिलती हूँ फिर एक नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए bye friends, good day, take care.